बिस्मिल्लाई रमार रहीम आज 15 अक्तूबर 2022 सुबा सवेरे शेंशाय कलंदर की नगरी से एक किलो मीटर आगे तूल पलाजा से थोड़ा सा आगे जहाँ पर नेशनल हाईवे पे कट लगा हुआ था उस कट पे मौजूद हैं रास्ता खुल गया है कारें, रिक्षा, वेने भी आ रही हैं सेवन दादू रोड खुल गया है तक्रीबन चालीस दिनों के बाद, चार सितंबर को मन्चर जील के बंद को कट लगाया गया था आज 15 अक्टूबर 2022 को ये आम गाडियों के लिए खोल दिया गया है कट बंद करके बड़ी मेहनत से ये रोड दुबारा भाल हुआ है रोड खुल चुका है थोड़ा सा दल दल है ये इस पे थोड़ी सी मशिनरी आएगी तो मट्टी डाल कर लेवल कर दिया जाएगा फिर ये फस क्लास बन जाएगा कई तक्रीबन छे हफतों से यहाँ पर बड़ी मुसलसल तकलीफ थी कट की वज़ा से लोग कश्टियों का सफर करके कट की रास कर रहे थे आज रात को ये फाइनल कर दिया गया है यानि कट का बंद कर दिया गया है और रास्ता अभी हमवार हो चुका है अभी भी रास्ते में काम बाकी है सेवन दादू का रास्ता खुल गया है सेवन शरीफ से अप्लेट करते हैं के सेवन दादू रोड जो 40 दिनों से बन था सेलाब की वज़ा से वो दुबारा खुल चुका है सखिलार शाबास कलंदर के दीवाने दादू मोरों से नहीं आ सकते थे काजियमन से गुम कर आना पड़ता था अभी जितने भी काफले आना चाहें तो वो मोरों से दादू फिर दादू से सेवन शरीफ आ सकते हैं सेवन शरीफ से ब्रेकिंग निउस देते हैं दादू सेवन रोड खुल गया है 15 अक्तूबर 2022 को सेलाब का पानी गुजारने के लिए ये रोड को कट लगया गया था आज वो कट बंद करके रास्ता दुबारा बहाल किया जा चुका है सेवन दादू रोड खुल चुका है सेवन शरीफ से अपडेट करते हैं झाल शर्ँ खुल खुल खुबर खुल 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 खुल